नमस्कार, आदाब एंड सत श्री अकाल। Hope you are doing good at this stage. चलिए आज हम लोग क्या करेंगे, ये एक डिवोशनल गाना मैंने रिकॉर्ड किया था, बंगाली सॉन्ग है। इसमें हम लोग Roomworks जो reverb है उसको लगाएंगे एक बार, और साइड बाय साइड हम लोग valhalla जो reverb है वो भी लगाएंगे और उसको कंपेयर करेंगे। आप लोग डिसाइड कीजिएगा कौन सा आपको अच्छा लगे, वही आप लोग आपका प्रोजेक्ट में यूज कर सकते हैं। शुरू करने के पहले मैं आपको लोगों को एक बिग thank you देना चाहता हूं from my heart because of your lovely comments. Beside मेरे को ये भी मौका मिल रहा है मेरा खुद का जो इम्प्रूवमेंट प्लान है वो भी सेट करने का। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। अच्छा देखिए यहाँ पे मैंने valhalla REVERB को ऑलरेडी लगाया था, ओके। अभी हम लोग यहाँ पे देखिए Roomworks भी लगा दिया और इसको एक्टिवेट करके रखे। तो हम लोग Roomworks पहले कॉन्फ़िगर करेंगे, इसका reverb देखेंगे, उसके बाद मैं valhalla पे जाऊंगा, ठीक है। अब लोगों को ये चीज मिल जाएगा कि कंपेयर करने के बाद कौन सा आपको अच्छा लग रहा है। चलिए पहले Roomworks को खोल लेते हैं। ये मेरा Roomworks है जो स्टेनबर्ग का स्टॉक प्लगइन है। पहले हम लोग क्या किया था, अभी मैं यहाँ पे कार्ट पे दे दूंगा ये Roomworks का जो इन डिटेल मैंने डिस्क्राइब किया था, सारे बटन का मीनिंग क्या है, ये वाला वीडियो मैं कार्ट पे दे देता हूँ, आप जाके वहां से देख सकते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले हम इसको मिक्स को 100% कर देंगे, वेट ओनली को सिलेक्ट कर देंगे, ये बटन जो है इसको ऑन कर देंगे। अभी हम लोग सुनेंगे इसका EQ।
চন্দনে চর্চিত জবা পদে দিব আমি গো।
देखिए यहाँ पे जो EQ हम लोग लगाया था वो क्या है, मैंने पहले डिस्क्राइब किया था पिछले वीडियो में। ये क्या करते हैं, एक सेल्फ लगाते हैं, लो सेल्फ लगाते हैं, एक हाई सेल्फ लगाते हैं। मान लीजिए कि इसको मैं 50 हर्ट्ज करता हूं और हाई को करता हूं,
চন্দনে চর্চিত জবা পদে দিব আমি গো।
ठीक है। अभी ये लगाने के बाद जो सिग्नल में हमको सुनने को मिल रहा है उसमें हम देखेंगे कि शार्पनेस क्या है, मतलब हाई फ्रीक्वेंसी क्या है एंड लो फ्रीक्वेंसी क्या है। वो सुनते हुए हम लोग इस दो नॉब का ट्वीक करेंगे। तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा, ये वीडियो देखने के पहले कार्ट में जो वीडियो दिया हुआ है वो एक बार देख लीजिएगा, तो ये आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा।
देखिए आप सुनते हुए हम लोग करते क्या करने करेंगे हम लोग, ये अभी तक reverb के अंदर मैं गया ही नहीं। पहले मैं इसमें एक लो सेल्फ हाई सेल्फ लगा दिए इस जगह में, मेरा ये वाला जो सिग्नल है वोकल का उसी का मैंने लगाया। इसका आउटपुट जब ये नौ दोनों नॉब के अंदर में आ रहा है तब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हाइस को थोड़ा ट्वीक करेंगे, लोस को ट्वीक करके देखेंगे ये सिग्नल को और भी क्रिस्पी बनाने के लिए। चलिए,
চন্দনে চর্চিত জবা পদে দিব আমি গো, বসন পর মা পর, বসন পর মা, বসন পর পর মা গো, বসন পর মা। চন্দনে চর্চিত জবা পদে দিব আমি গো, বসন পর মা পর, বসন পর মা।
ठीक है, अभी हम लोग सेट करेंगे प्री डिले। सुनते हुए करते हैं। देखिए अगर मैं इसको घुमाता हूं तो ये आगे पीछे हो जा रहा है, मतलब मेरा रिवर्स सिग्नल कितना देर में, कितना मिली सेकेंड के बाद मेरा शुरू होगा वो हम लोग डिसाइड करेंगे। मानता हूं फॉर एन एग्जाम्पल 20 एम एस, मतलब वोकल आने के बाद 20 मिली सेकेंड के बाद मेरा रिवर्स सिग्नल चालू होगा। सुनते हैं।
চন্দ
अच्छा, इसके पहले एक चीज मैं कर लेता हूं, डिले को ऑफ कर लेता हूं।
চন্দ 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 চন্দনে চর্চিত জবা।
ये मेरा प्री डिले टाइमर है, ठीक है। इसके बाद हम लोग सेट करेंगे साइज। तो साइज क्या है? साइज यही है कि हम लोग इस reverb के थ्रू ये चीज इमुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कौन सा रूम पे गया हुआ है। ये नॉर्मल एक छोटा सा रूम पे गया हुआ है, एक हॉल रूम पे गया गया हुआ है, नहीं तो एक चर्च में बहुत बड़ा लार्ज रूम पे गया हुआ है, वो हम लोग डिसाइड करेंगे। चलिए करते हैं।
চন্দ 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 চন্দনে চর্চিত জবা পদে দিব।
ठीक है, ये सेट किया। अभी हम लोग reverb टाइम करते हैं। चलिए reverb टाइम को बंद करें।
চন্দ চন্দ চন্দ
देखिए संग संग बंद हो। अभी reverb ये कितना देर तक चलेगा, ठीक है, कितना सेकेंड तक चलेगा। अगर मैं करता हूं मान लीजिए दो सेकेंड तक चलेगा। सुनते हैं,
চন্দ
दो सेकेंड तक चला,
চন্দ চন্দ
एक दो खत्म। ठीक है,
চন্দ চন চন চন।
ठीक है, दो सेकंड करके रखता हूँ, देखता हूँ। इसके बाद मैं डिफ्यूजन, डिफ्यूजन मतलब क्या है कि ये वाला reverb कौन सा वॉल पे टकरा रहा है, वो वॉल कैसे होगा, वो आपका बहुत स्मूथ वॉल होगा, नहीं तो डिस्टॉर्टेड वाली वॉल होगा, कौन सा वॉल है, उसी को वॉल से ये reverb टकराते हुए इधर उधर आ जाएगा। मतलब ये वाला फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आके यहाँ पे टकराया, यहाँ पे आके यहाँ पे टकराया, तब वो गूंज को मिलेगा, वो इको को सुनने को मिलेगा। वो हम लोग इस नॉब से डिसाइड करेंगे। सुनते हैं,
চন্দনে চর্চি চ চ চ। চন্দনে চর্চিত জবা পদে
ठीक है, ये अच्छा है, थोड़ा सा गूंज भी आया।
চন্দনে চর
अभी मैं विड्थ पे जा रहा हूँ। विड्थ क्या है कि कितना वाइड आपको सुनेगा। अब इसको पूरा बंद कर देता हूँ, एकदम मोनो बजेगा,
চন্দ চন্দনে চন্দ
एकदम सेंटर में बज रहा है मेरा। अब मैं इसको,
চন্দনে চর্চিত জবা পদে দিব আমি গো। বসন পর মা পর, বসন পর মা। চন্দনে চর্চিত জবা পর কালীঘাটের কালী তুমি, বৃন্দ কৈলাসে ভবানী, বৃন্দাবনে রাধা প্যারি, গোকুলে গোপিনী, পাতালেতে ছিলে মাগো হয়ে ভদ।
ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, कहाँ चला गया मेरा, हाँ ये वाला, ठीक है। अभी विड्थ मैंने ये वाला सेट कर लिया, मान लीजिए कि ये वाला। इसके बाद हम आते हैं डैम्पिंग। डैम्पिंग क्या करेंगे, ये वाला सिग्नल reverb लगने के बाद इसका ईक्यू क्या हुआ, इसका ईक्यू हम, हम लोग करेंगे, ठीक है,
কৈলাসে ভবানী, বৃন্দাবনে রাধা প্যারি, গোকুলে গোপিনী, পাতালেতে ছিলে মাগো।
ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ तक ही करता हूँ, यहाँ से लो,
কৈলাসে ভবানী, কৈলাসে ভবানী, বৃন্দাবনে রাধা প্যারি, গোকুলে গোপিনী, পাতালেতে ছিলে মাগো হয়ে ভদ্রকালী কত।
अच्छा, अभी हम लोग डैम्पिंग सेट कर लिया। अब हम देखेंगे ये डैम्पिंग सिग्नल के बाद ये मेरा कितना क्रिस्प हो रहा है। मतलब अगर मैं लो और हाई को घुमाऊंगा, देखिए ये वाला चेंज होता रहेगा। देखिए ये देखिए लो, ये चे-, ये वाला देखिए ये चेंज हो जा रहा है, करेक्ट। अगर इसको करता हूँ तो ये वाला चेंज हो रहा है। तो मेरे को ये जो reverb का जो टेल है, ये टेल क्या है, थोड़ा सा शार्प चाहिए, थोड़ा सा उसमें, थोड़ा सा लो एंड मेरे को चाहिए ज़्यादा, वो हम यहाँ से डिसाइड करेंगे, करते हैं।
কৈলাসে ভবানী বৃন্দাবনে রাধা প্যারি গোকুলে গোপিনী পাতালেতে ছিলে মাগো।
ठीक है, मैं सिक्सटी परसेंट के आसपास मैंने सिक्सटी परसेंट ही रखता हूँ लो और फोर्टी परसेंट रखता हूँ हाई।
কৈলাসে ভবা
अगर मैं हाई ज़्यादा करूँगा तो सुनने को अजीब लगेगा। देखिए
কৈলাসে ভবানী
ट्रेल सुना, ये वाला ट्रेल देखिए बहुत हाईज है,
কৈলাসে ভবানী
देखा ये वाला थोड़ा सा हम कम करना चाहते हैं तो थोड़ा सा इक्वल होगा, थोड़ा सा इक्वल हो जाएगा। ठीक है,
কৈলাসে ভবানী বৃন্দাবনে
चलिए हम लोग ये भी सेट कर लिया। अच्छा, ये मोटा मोटा हो गया। अब इन्वलप हम लोग कुछ छेड़ नहीं रहे क्योंकि आप चाहे तो आप ट्वीक कर सकते हो। ये वाला जो फ्रीक्वेंसी है उसका अटैक टाइम रिलीज टाइम क्या होगा, ठीक है। ये मैंने Roomworks को सेट कर लिया। अब क्या करेंगे हम, Roomworks के अंदर ये सारे जो भी चीज हुआ है इसका हम और एक EQ करेंगे इस reverb का।
কৈলাসে ভবানী বৃন্দাবনে রাধা প্যারি গোকুলে গোপিনী পাতালেতে ছিলে মাগো।
इसके बाद हम लोग एक कंप्रेसर देंगे। कंप्रेसर देने के बाद हम लोग इसको साइड चेनिंग कर, करेंगे इसके साथ, ठीक है।
কৈলাসে ভবানী বৃন্দাবনে রাধা প্যারি গোকুলে গোপিনী পাতালেতে ছিলে মাগো হয়ে ভদ্রকালী কত দেবতা করেছে পূজা দিয়ে নর বলি গো।
Minus nine point five ten dB के आसपास मैंने गेन रिडक्शन कर रहा हूँ, ठीक है। आगे मैं कुछ नहीं छेड़ दिया, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अभी आप चाहे तो आप कर सकते हो सुन के, ज़रूरत पड़े तो। एक मैंने इमेजर लगाता हूँ, अगर ज़रूरत पड़े हम लगाएंगे, अदरवाइज नहीं लगाएंगे,
কৈলাসে ভবানী বৃন্দাবনে
क्योंकि ये गाना के ऊपर डिपेंड करता है। और ये गाना जो है डिवोशनल सॉन्ग है, तो इसमें थोड़ा सा गूंज चलते हैं।
কৈলাসে ভবানী বৃন্দাবনে রাধা প্যারি গোকুলে গোপিনী। পাতালেতে ছিলে মাগো হয়ে ভদ্রকালী, কত দেবতা করেছে পূজা দিয়ে নর বলি গো, বসন পরমা পর।
ठीक है, आप सुनते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे डिले को ऑफ कर दिया था। अब हम इसके साथ डिले कर, डिले को सुनेंगे। ठीक है, सुनते हैं।
কৈলাসে ভবানী বৃন্দাবনে রাধা প্যারি গোকুলে রুধির ধারা গলে মুন্ডমালা, হেট মুখে চেয়ে দেয় ঠেকিছে গগনে, মা হয়ে বালকের কাছে উলঙ্গ কেমনে।
ठीक है, अभी हम लोग सेट करेंगे, इसको सारे ऑफ कर देंगे और हम सेट करेंगे valhalla REVERB को, और हम देखेंगे इसका आउटपुट क्या हो रहा है। तो अभी हम Roomworks को लगा दिया, उसका आउटपुट हम लोग देख लिए, करेक्ट। अब Roomworks को मैं ऑफ कर देता हूँ, इसको भी ऑफ कर देता हूँ। अब हम लोग देखेंगे valhalla को। ठीक है, valhalla ऑलरेडी लगा हुआ है, इसको हम ट्वीक करके देखेंगे कितना दूर तक अच्छा आउटपुट हम लोग ले आ सकता है। चलिए अभी हम लोग क्या करते हैं, इसका ऊपर valhalla REVERB को अप्लाई करते हैं, और यहाँ से और भी इंटरेस्टिंग होने वाला है। और देखिए यहाँ पे हम लोग कैसे valhalla REVERB को हर एक नॉब को समझते हैं। कंसेप्ट वाइज सब कुछ सेम होता है, ठीक है, कोई भी आप reverb पे करो, आपको अगर कंसेप्ट पता होगा ये क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, ये फंडा क्लियर हो जाएगा, तो आप कोई भी reverb को यूज कर सकते हो आपका हिसाब से।
বসন পরমা।
अच्छा, हम क्या करेंगे, पहले डिले को ऑफ कर देता हूँ। देखिए Roomworks ऑफ है, सिर्फ मेरा valhalla REVERB को मैं ऑन करता हूँ।
বসন পরমা, বসন পর পরমা গো।
ठीक है, ये मेरा मिक्स को मैंने हंड्रेड परसेंट कर दिया, जैसे कि हम इसमें किया था Roomworks में। देखिए Roomworks को खोल के रखता हूँ, रुक जाइए, Roomworks को मैं खोल के रखता हूँ तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। देखिए ये मैं हंड्रेड परसेंट करके रखा, ये भी मिक्स हंड्रेड परसेंट करके रखा। अभी हम प्री डिले करता हूँ, जैसे कि हम यहाँ पे प्री डिले किया था ये वाला। देखिए यहाँ पे भी मैंने तेईस एम एस में ही रखा था, जो ऐसे यहाँ पे रखे। ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बताया था कि reverb टाइम क्या है। Reverb टाइम, लेंथ, डीके, एक एक प्लगइन पे एक एक नाम दिया होता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे दो टू एम एस किया था, यहाँ पे देखिए मैंने डीके यहाँ पे भी कर रहा हूँ, यहाँ पे फाइव एम एस किए। अब सुनते हुए यहाँ इसको हम ट्वीक करेंगे, बात एक ही है, reverb टाइम ये डीके एक ही चीज़ है। तो मैंने मिक्स कर लिया, प्री डिले कर लिया, इसके बाद मैं डीके कर रहा हूँ, सुनते हुए करते
বসন পরমা, বসন পর পরমা গো, বসন পর বসন বসন পরমা।
ठीक है। इसके बाद दिया हुआ क्या है, डैम्पिंग, मतलब जितन जो reverb ने लगाया valhalla विंटेज reverb से साथ, उसका हम EQ कर रहे हैं, करते हैं EQ, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया था, सेम चीज करता हूँ यहाँ।
বসন পরমা, বসন পর পরমা গো, বসন পরমা। বসন পরমা।
देखिए ये हाइज है और इसका जो EQ होगा हाई शेल्फ होगा, और ये बेस है और बेस का मैं यहाँ पे ये करूंगा, चेंज करूंगा। देखिए हाई मैंने यहाँ पे किया हाई नाइन के के आसपास, और इसका सेल्फ ये है।
বসন পরমা, বসন পর পরমা গো, বসন পরমা।
বসন পর।
देखिए यहाँ पे लिखा ही है, अगर आप यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, high shelf controls the steepness of the high frequency damping filter in the reverb minus twenty four dB provides the deepest high frequency cut. Minus twenty four dB करते हैं, मतलब ये ट्वेंटी फोर डीबी करता हूं तो डीपेस्ट हाई फ्रीक्वेंसी को कट कर देगा, मगर मुझे इतना नहीं चाहिए, हाई फ्रीक्वेंसी चाहिए होगा, इसीलिए मैं यहां तक करूंगा।
বসন পরমা।
अब इसको सुन
বসন পরমা। বসন পর পরমা গো।
देखिए यहाँ पे लिखा है, बात का मतलब क्या है, scales the reverb decay, scales the reverb decay time, मतलब ये reverb डीके टाइम का मैं स्केलिंग कर रहा हूं for bass frequencies relative to the decay parameter. मतलब डीके पैरामीटर अगर ये होगा, इसका इतना, मतलब 1.33x मतलब इसका इतना टाइम्स है, ठीक है,
বসন পরমা।
इसका इतना टाइम। देखिए क्या लिख रहे हैं, frequencies relative to the decay parameter. यहां तक अगर सेट करेंगे तो ये पॉसिबल एज पर एक्सपेक्टेड। अच्छा, अभी देखिए शेप, <clears throat> ये शेप मतलब क्या है, साइज है। शेप और साइज ये दोनों एक है। साइज मतलब यहाँ पे देखिए डिफ्यूजन प्री डिले के बाद यहाँ पे साइज दिया गया है। साइज मतलब मैंने इसको छेड़ा था, देखिए साइज को अगर मैं यहाँ पे ट्विक करता हूँ तो मैंने बोला था कि ये साइज रूम हॉल जो है आपका वो उसका इमुलेशन कर रहा है, कितना बड़ा रूम है, चार्च हॉल है, छोटा रूम है, ये चीज हम साइज से डिफाइन कर रहे हैं, राइट। तो ये साइज Roomworks में साइज नाम है और valhalla REVERB में मेरा नाम है शेप। तो इसका शेप डिजाइन करते हैं हम लोग। देखिए बहुत बार चार्ज में गा रहे हैं आप, बहुत reverb आ रहे हैं।
বস
अभी आप इसको शॉर्ट कर दीजिए, बहुत ही क्लोज हो गया। हम ऐसा पैरामीटर सेट करेंगे,
বসন পরমা। বসন
कितना अटैक भी रख सकते हैं देखिए,
বসন পরমা।
Attack controls the initial attack of the reverb decay. Larger attack percentage equals to longer attack time. मतलब वही है कि अगर हम इसका अमाउंट बढ़ाएंगे तो बहुत देर से मेरा अटैक करेगा। मैं अटैक फर्स्ट करना चाहता हूं, नहीं तो हाउलिंग हो सकता है मेरा।
বসন পরমা।
ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, डिफ्यूजन। तो डिफ्यूजन हम क्या किया था, यहाँ पे किया था डिफ्यूजन, ये वाला। तो डिफ्यूजन अगर हम इसको एकदम जीरो परसेंट करते करेंगे तो मेरा क्लियर reverb सुनेगा। अगर हम इसको हंड्रेड परसेंट की तरफ करेंगे तो स्मूथ reverb सुनेंगे। तो यही सेम चीज यहाँ पे भी है, इसका नाम है, यहाँ पे भी डिफ्यूजन, यहाँ पे भी डिफ्यूजन है, यहाँ पे भी डिफ्यूजन है, सेम वर्ड। चलिए सुनते हैं।
বসন পরমা। বসন পর পরমা গো বসন পরমা।
देखिए ये वाला है, मैंने मान लीजिए 73.8% रखता हूँ। अभी लेट, लेट का क्या बोल रहा है, लेट डिफ्यूजन मतलब controls the rate at which echo density builds over time. तो इसका मतलब यही है कि हम लोग इसका रेट को कंट्रोल कर सकते हैं, कितना जल्दी ये डिफ्यूजन काम करने शुरू करेगा। ठीक है,
বসন পরমা।
ठीक है, डिफ्यूजन साइड डिफ्यूजन हम लोग सेट कर लिए। अच्छा, इस बार हम लोग सेट करेंगे मॉड। मॉड का मतलब क्या है, valhalla में मॉड का मतलब है विड्थ। यहाँ पे जैसे कि हमारा Roomworks में हम लोग विड्थ सेट किए थे, देखिए यहाँ पे ये वाला नॉब, और यहाँ पे हम लोग मॉड सेट करेंगे, ये भी विड्थ हम बढ़ाएंगे कमाएंगे, देखते हैं।
বসন পর
यहाँ पे कुछ नहीं, यहाँ पे एक देखिए ग्राफिकल इंटरफेस दिया हुआ है और यहाँ पे अमाउंट दिया हुआ है। अब सुनते हुए करें,
বসন পরমা। বসন পর পরমা গো বসন পরমা। বসন পরমা।
বসন পর পরমা গো।
ठीक है, ये तक रखता हूँ मैं depth and EQ, high EQ and low cut, ये तो आपको पता ही है। EQ high cut मैं EQ कर रहा हूँ, हाई इतना टेन के के आसपास मैं हाई कट कर रहा हूँ और लो कट कर रहा हूँ सिक्स हंड्रेड हर्ट्ज पे। तो ये टोटल हमारा विंटेज reverb अप्लाई हो चुका है। और इसके साथ मैं इसका कंपेयर भी आपको दिखाया कि कौन-कौन वर्डिंग्स को याद रखना है, बस और कुछ नहीं। मॉड का मतलब विड्थ है, अगर ये चीज़ आपको एक बार ख्याल आ जाएगा तो ये चीज़ आप एक बार करेंगे ये वाला वीडियो देख के तो आप कोई भी reverb कर सकते हैं। मॉड मतलब आप कोई भी reverb पे अगर मॉड देखेंगे तो इसका मतलब समझ में आपको आना चाहिए कि विड्थ बोल रहा है ये, ठीक है। डिफ्यूजन का पता है, ये शेप भी मैंने बता दिया, shape is equals to size, यहाँ पे जो साइज मैंने हमने बताया था, देखिए ये वाला वो भी इमुलेट कर रहा है, ये भी साइज हम बताएंगे, बता दिया। और डैम्पिंग तो बता ही दिया, सेम चीज़ है, डैम्पिंग यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है। अब चलिए सुनते हैं एक बार क्या मेरा वोकल में इम्पैक्ट आया।
বসন পরমা বসন পর পরমা।
इसमें मैंने एक अलग से EQ किए ये वाला, और कंप्रेसर सेट करके सेम चीज़ किया था जो मैंने Roomworks के लिए किया था। साइड चेनिंग किया वोकल के साथ, ये देखिए वोकल के साथ साइड चेनिंग किया। अब सुनते हैं,
বসন পরমা বসন পর পরমা গো বসন পরমা। কালী তুমি কৈলাসে ভবানী, বৃন্দাবনে রাধা প্যারি। কালী তুমি দিয়ে নর বলি করেছে পূজা, দিয়ে নর বলি গো। বসনে মা হয়ে বালকের কাছে উলঙ্গ কেমনে পাগল চরণ পাবার আসে গো। বসন পরমা পর বসন পরমা।
ठीक है। तो यही था आज का tutorial कि Roomworks Vs Valhalla REVERB, ये दोनों का इम्प्लीकेशन कैसे होता है और इसका जो नॉब्स है, एक बार Roomworks का नॉब्स आपको पूरा पता चल जाएगा। एकदम लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए एकदम। और जब आप valhalla REVERB और कोई भी reverb आपने जब यूज़ कर रहे हो तब वो वाला नोट हाथ में रखिए। ये दो चार बार करेंगे ना तो पूरा पता चल जाएगा कि ये इसका मीनिंग यही चीज़ है। आपको तो सिर्फ नॉब का मीनिंग ही जानना है ना, आगे तो आप जो भी जितना भी आप ट्वीक कीजिएगा वो तो आप सुन के करना है आपको।
तो कोई टेंशन नहीं है आपको। नॉब को, ये नॉब ही बहुत कंफ्यूज करते हैं सारे यूज़र को कि ये भाई ये वाला नॉब है, इसका क्या मतलब है, इसको हम करके क्या करेंगे। तो आपको जानने के पहले अगर आप ट्वीक करके देखना और जानने के बाद देखना बहुत ही फ़र्क हो जाता है आउटपुट में। तो आप लोग कैसे वीडियो लगा आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे जाके बताइए। अगर आपको अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए एक, और कमेंट्स कीजिए, आपका सब-, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और audio engineering परिवार के साथ रहिए साथ में। हम लोग एक साथ बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत कुछ डिस्कस कर सकते हैं। और हमें, हम, मैंने ये भी कोशिश करता हूँ हर टाइम, आप देखिएगा कोई भी कमेंट्स में जाके कि मैं हर एक कमेंट्स को एंटरटेन करता हूँ और उसको रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ जितना दूर तक मेरा अंडरस्टैंडिंग है, मेरा नॉलेज है, क्योंकि मैं भी लर्नर हूँ और जितना लास्ट दिन तक मैं लर्नर ही रहूँगा, क्योंकि ये ऐसा चीज़ है इसका कोई लिमिटेशन नहीं है। ये जितना दूर तक मैं डेली सीखता हूँ कुछ ना कुछ नया, तो मैं भी सीख रहा हूँ आपके तरह। तो मैं, मैं मेरा एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर रहा हूँ। डेफिनेटली आप, आप ये वाला चीज़ आप देख के कीजिएगा तो आप डेफिनेटली इसमें बहुत अच्छा कर पाएंगे आप। तो thank you so much for your time and watching this video. तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो टिल द टाइम प्लीज़ आप लोग सब खुश रहिए और मुझे इजाज़त दीजिए। Please take care and good bye.